Hello everyone, welcome to catch up on English. तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे 25 spoken English sentences जो आप डेली बातचीत करते हुए बोलते हैं। तो first sentence, good morning, how are you today. शुभ प्रभात, तुम कैसे हो। Could you please pass the salt. क्या आप कृपया नमक पास कर सकते हैं। मतलब क्या आप कृपया मुझे नमक दे सकते हैं। उस तरफ से इस तरफ देने को पास करना कहते हैं। तो क्या आप कृपया नमक पास कर सकते हैं। I need to catch the bus now. मुझे अब बस पकड़ने की ज़रूरत है। Can you help me with this. क्या आप इसमें मेरी मदद कर सकते हैं। I will be there in a few minutes. मैं कुछ ही मिनटों में वहाँ पहुँच जाऊँगा। Sorry I didn't mean to interrupt. क्षमा करें, मेरा इरादा बीच में रोकने का नहीं था। Next sentence, what's your favourite movie of all time. आपकी अब तक की सबसे पसंदीदा फिल्म कौन सी है। Have a great day. आपका दिन अच्छा रहे। Let's meet at the usual spot. चलो आमतौर से मिलने वाली जगह पर मिले। मतलब हम लोग जहाँ आमतौर पर मिलते हैं वही मिले। It's raining outside, bring an umbrella. बाहर बारिश हो रही है, छाता ले जाओ। I will have a coffee please. कृपया मैं एक कॉफ़ी लूँगा। मतलब मैं एक कॉफ़ी पीना चाहता हूँ, तो मैं एक कॉफ़ी लेना, कॉफ़ी पीना पसंद करूँगा। Can I borrow your pen for a moment. क्या मैं एक पल के लिए आपकी कलम उधार ले सकता हूँ। Thanks for the invitation, I will come. निमंत्रण के लिए धन्यवाद, मैं आऊँगा। Sorry I didn't catch your name. देखिए कैच का मतलब होता है पकड़ना, लेकिन English में हर वक्त ट्रांसलेट करके नहीं होता है, हर वक्त ट्रांसलेशन काम नहीं आती है। तो क्षमा करें, मैं आपका नाम नहीं समझ पाया। तो यहाँ कैच का मतलब हो गया समझ पाना। So sorry I didn't catch your name, क्षमा करें मैं आपका नाम नहीं समझ पाया। I am running late, see you soon. मुझे देर हो रही है, जल्द ही मिलते हैं। Do you have any plans for the weekend. क्या आपके पास सप्ताहांत के लिए कोई योजना है। Can you recommend a good restaurant. क्या आप कोई अच्छा रेस्टोरेंट बता सकते हैं। मतलब आप किसी से पूछ रहे हैं कि क्या आप कोई अच्छा रेस्टोरेंट का नाम मुझे बता सकते हैं, तो English में ऐसे बोलेंगे कि can you recommend a good restaurant. That's a great idea, let's do it. यह बहुत अच्छा विचार है, आइए इसे करें। I am sorry for the misunderstanding. गलतफहमी के लिए मुझे खेद है। How was your day. आपका दिन कैसा रहा। I will call you later. मैं आपको बाद में कॉल करूँगा। Could you repeat that please. कृपया आप यह दोहरा सकते हैं। कृपया आप यह दोहरा सकते हैं।
Let's go for a walk in the park. चलो पार्क में टहलने चलते हैं। I am looking for a new job. मैं नई नौकरी की तलाश में हूँ। It's nice to meet you. आपसे मिलकर अच्छा लगा। तो ये थी आज की वीडियो जहाँ आपने देखी कि 25 spoken English की सेंटेंसेस जिसे आप हिंदी में तो बोलते हैं लेकिन english में कैसे बोले समझ नहीं पाते हैं। तो बस इन सेंटेंसेस को प्रैक्टिस कीजिए और डेली अपने लाइफ में इनको यूज़ कीजिए। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, thanks for watching.